Facebook new update in 2024। तो गाइस फाइनली यहाँ पर 2024 का ईयर आ चुका है और यहाँ पर आपको 2024 में फेसबुक में कुछ दो से चार न्यू अपडेट्स आए हैं जिसके बारे में आपको पता होना ज़रूरी है अगर आप फेसबुक को यूज़ करते हो ज़्यादा आज के डेट में। तो यहाँ पर गाइस एवरी ईयर फेसबुक में कुछ ना कुछ अपडेट आते रहता है। तो 2022 में अलग अपडेट था और 2023 में थोड़ा अपडेट और डिफरेंट आया और अभी आ गया है 2024 जिसमें और भी डिफरेंट टाइप के अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला जो अपडेट है जो फेसबुक की तरफ से यहाँ पे मिला है वो है प्रोफेशनल डैशबोर्ड। फेसबुक में आपको एक नया अपडेट देखने को मिलता है प्रोफेशनल डैशबोर्ड, जिसमें आप अपने फेसबुक के फ्रेंड्स को फॉलोअर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आने के लिए सिंपल से आपको प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक करना है एंड then इसके बाद यहीं पर ही आपको टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप इसे टर्न ऑन करते हो तो यहाँ पर आपका जो प्रोफेशनल डैशबोर्ड है आपके फेसबुक का यूज़र इंटरफेस पूरी तरीके से चेंज हो जाता है और साथ ही साथ जो भी आपके फेसबुक के फ्रेंड्स होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली आपके फेसबुक के फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग्स में। तो यहाँ पर आप देखोगे जो फ्रेंड्स थे वो सारे के सारे फॉलोइंग एंड फॉलोअर्स में कन्वर्ट हो चुके हैं। तो इसको आप एज अ फेसबुक पेज की तरह ट्रीट कर सकते हैं जो कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इसके कई सारे एडवांटेजेस है, अगर आप चाहो तो उसका डिटेल में, इसका जो भी डिटेल्स है वो आप इसे ईजिली रीड कर सकते हो। इससे आप अपने कंटेंट को अपलोड करिए, यानी कि इस पर आप नॉर्मल फेसबुक की तरह कोई भी पोस्ट अपलोड करके आप यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। टर्न ऑफ करने के लिए बस आपको इसी तरीके से टर्न ऑफ करना है। उसके बाद आपका जो नॉर्मल फेसबुक का यूज़र इंटरफेस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर है, आप इसे यूटिलाइज़ कर सकते हो। उसके बाद बारी यहाँ पर फेसबुक का सेकंड न्यू अपडेट जिसका नाम है वेरिफिकेशन बैच। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि अभी फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों में आपको एक वेरिफिकेशन बैच का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप अपने फेसबुक के प्रोफाइल और इंस्टाग्राम के प्रोफाइल पर ब्लू टिक को you purchase कर सकते हैं, उसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। बस इसके लिए आपको इस वाले सेटिंग पे क्लिक करना है, यानी कि जैसे आप बैच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। इसमें आप एवरी मंथ 699 रुपीज़ आपको फेसबुक को पे करना होगा और जैसे आप पे करोगे तो एवरी मंथ आपको आपके फेसबुक के प्रोफाइल और इंस्टाग्राम के प्रोफाइल आपको दोनों पर भी कहीं ना कहीं आपको ये बैच का ऑप्शन देखने को मिलेगा। टर्न ऑन करने के लिए सेम अप टू सेम आपको यहाँ पर सेम स्टेप को अप्लाई करना है और यहाँ पे आप देखोगे 699 आपको पर मंथ देना होगा और जैसे आप देखोगे उसके बाद आपको नेक्स्ट थर्टी डेज़ के बाद फिर से इसको 699 आपको देना होगा और आपके फेसबुक प्रोफाइल के सामने आपको इस तरीके का एक ब्लू टिक देखने को मिलेगा, जैसे आप मेरे फेसबुक प्रोफाइल पर मेरे नाम के सामने ब्लू टिक आपको दिख रहा है। कहीं ना कहीं इसका बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इससे आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा और भी ज़्यादा सिक्योर हो जाता है। इससे कहीं ना कहीं आपका अकाउंट भी प्रोफेशनल देखने को मिलेगा। बस आपको डन सब्सक्राइब के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको यूपीआई नेट बैंकिंग के थ्रू आपको पेमेंट कर देना है और उसके बाद विद इन फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर आपके फेसबुक प्रोफाइल पर आपको इस तरीके का एक ब्लू टिक देखने को मिलेगा। फिलहाल मुझे इसका कोई यूज़ नहीं है तो मैं इसे परचेज़ नहीं करूँगा, बट अगर आप चाहो तो आप इसे परचेज़ कर सकते हो, कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रोफेशनल लगेगा। अब आ रही है यहाँ पर फेसबुक का जो थर्ड न्यू अपडेट है जिसका नाम है क्रिएट सेकंड प्रोफाइल। इसके लिए आपको इस वाला आई सेटिंग में आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रिएट अनदर प्रोफाइल का। ये जो ऑप्शन है ये इसका यूज़ करके आप अपना फेसबुक का एक और सेकंड प्रोफाइल आप क्रिएट कर सकते हो जिसमें आपका सेम आईडी और से यूज़र इंटरफेस होगा। बस आपका एक अनदर सेकंड अकाउंट आपका यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा जिसमें आप पूरी तरीके से फ्रेश तरीके से अपना अकाउंट यूज़ कर सकते हो। फिर से आप किसी भी पर्सन को फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हो, यानी कि ये आपका एक सेकेंड प्रोफाइल हो जाएगा जो आप यूटिलाइज़ कर सकते हो। जस्ट लाइक ये भी एक नॉर्मल फेसबुक अकाउंट की तरह ही है, कोई डिफरेंस नहीं है। और साथ ही साथ आप इसमें वन अकाउंट से सेकेंड अकाउंट में ईजिली स्विच कर सकते हो। ज़्यादा आपको कोई यहाँ पे अकाउंट क्रिएशन का प्रोसेस नहीं है, बस आपको नाम डालना है और उसके बाद आपका अकाउंट यहाँ पर सेकंड फेसबुक प्रोफाइल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। आपको फिर से यहाँ पे प्रोफाइल फोटो डीपी स्टेटस आपको फिर से सेट करना होगा और उसके बाद अगर आपको फिर से फर्स्ट प्रोफाइल में अगर आपको स्विच करना होगा तो बस आपको आइकन्स पे जाके आपको टैप करना होगा और आपके बाद आप सेकंड प्रोफाइल से फर्स्ट प्रोफाइल में आप स्विच हो जाओगे। आपको इस आइकन पे क्लिक करना है, यू कैन सी, एंड फिर से आप अपने फेसबुक का जो मेन प्रोफाइल है उसमें आप स्विच हो सकते हो टैप करके। तो ये बेसिकली अभी फेसबुक का एक सेकंड प्रोफाइल जो मैंने अभी आप लोगों के सामने क्रिएट किया है, ये है मेरा फेसबुक का प्राइमरी अकाउंट। अगर आप चाहते हो फर्स्ट अकाउंट से सेकंड अकाउंट में और सेकंड अकाउंट से फर्स्ट अकाउंट में इस तरीके से आप स्विच हो सकते हो। उसके बाद अगर आपको डिलीट भी मारना है तो आप इसे ईजिली डिलीट मार सकते हो। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से सेफ्टी है, अगर आपको किसी भी फ्रेंड को थोड़ा सा प्रैंक देना है फेक अकाउंट से तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। I think it's worth it. अब आ रही है यहाँ पर फेसबुक का final and fourth new update जो कि कहीं ना कहीं मुझे भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लगता है। आप जब आप जाओगे अपने फेसबुक के प्रोफाइल पर तो आपको गाइस यहाँ पर एक सेटिंग देखने को मिलेगा जो कि है इंपोर्ट फ्रॉम फेसबुक, और साथ ही साथ आपका जो भी फेसबुक का पोस्ट है उसे आप अपने इंस्टाग्राम पर ईजिली शेयर कर सकते हो। शेयर करने के लिए आपको यहाँ पर किसी भी पोस्ट पर जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शेयर टू इंस्टाग्राम, जो कि पहले ये देखने को नहीं मिलता था। तो अगर आप चाहते हो कि आपको कोई भी फेसबुक का पोस्ट आपके इंस्टाग्राम पर भी ऑटोमेटिकली शेयर हो तो आपको बस आपका इंस्टाग्राम अकाउंट और आपके फेसबुक अकाउंट को एक दूसरे से कनेक्ट करना होगा, जिस तरीके से मैं यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ। और जैसे आप इसको कनेक्ट कर दोगे सेम ऐसे ही जैसे मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो आपके इंस्टाग्राम अकाउंट से लिंक हो जाएगा और उसके बाद आप फेसबुक पर जो भी पोस्ट करोगे वो ऑटोमेटिकली आपके इंस्टाग्राम पर भी अपलोड हो जाएगा। अगर आपको दोनों अकाउंट को डिस्कनेक्ट करना है, अभी तो दोनों अकाउंट कनेक्ट है मेरा, डिस्कनेक्ट करने के लिए आपको इस वाले सेटिंग्स में आना है और यहाँ पर आप देखोगे मेरा फेसबुक अकाउंट और इंस्टाग्राम अकाउंट दोनों कनेक्ट है। रिमूव करने के लिए बस आपको रिमूव के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है फेसबुक से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, जस्ट लाइक this.
तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है because guys Instagram और फेसबुक और व्हाट्सअप तीनों एक ही कंपनी, तीनों कंपनी के जो ओनर है वो एक ही है, इसलिए आपका तीनों एप्लीकेशन एक दूसरे से कनेक्ट होता है। तो ये थे गाइस फेसबुक के 4 न्यू अपडेट 2024 में। कमेंट में ज़रूर बताना कौन सा अपडेट आपको ज़्यादा अच्छा लगा।